नमस्कार में देख्षा सिंग बोल्सकाई में आपका स्वागत है बाल सुंदर घनेवा सिल्की होने से लुग बेहद अच्छा आता है इसी के साथ आत्म विश्वास भी बढ़ता है मगर बालो की देख भाल के लिए सिर्फ शैंपू करना ही काफी नहीं होता इसके लिए कंडिशनर लगाने की भी जरूरत होती है मगर अक्सर कई लड़ क्या कंडिशनर कम इस्तमाल करना पसंद करती है दरहसल वो सोचती है कि कंडिशनर लगाने से बाल जढ़ने लगते हैं अगर आपको भी ऐसा लगता है तो आप गलत है एक्सपर्ट के अनुसार बालो पर कंडिशनर लगाने से ये अंदर से रेपेर होते हैं ऐसे में बालो का उलजना तूटना बंद होकर ये लंबे घने मुलायम वा शाइनी नज़र आते हैं अगर गलत तरीके से कंडिशनर का इस्तमाल करने से हेयर फॉल की समस्या हो सकती है तो चलिए आपको बताते हैं इसके इस्तमाल करने का सही तरीका एक्सपर्ट के अनुसार हेयर कंडिशनर को हमेशा बालो की लेंस पर लगाया जाता है इसके लिए शैंप के बाद बालों से एक्स्टा पानी निचोड़ दे अब गीले बालों पर मिडल वा अखरी छोड़ तक कंडिशनर लगाएं हलके हाथों से बालों की कुछ सेकंड मसाज करें इसे एक दो मिनिट लगा रहने दें बाद में बालों को पानी से धोलें इसके साथ ही इससे स्कैल पर लगाने की गलती ना करें हाँ कंडिशनर को बालों की जड़ों यानि स्कैल पर लगाने से आपको हेर फॉल की समस्या हो सकती है